Good morning everyone, I am Ekta Sharma and I welcome you all to online learning platform of B H U Pathshala. आइए आज के इस वीडियो में आप सभी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के सोर्सेज के बारे में जानेंगे, जो कि entrance exam and competitive exams के अकॉर्डिंग इंडियन पॉलिटी के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स में से एक है। आइए वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं, जैसे कि ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारे देश में लागू हुआ। इसे बनाने में दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा। ये विश्व का सबसे लंबा और लिखित संविधान है। आइए अब हम उन सोर्सेज के बारे में बात करते हैं जिन पर हमारी कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी ने रिलाई किया था। अब हम इन सोर्सेज को एक एक करके आ, समझते हैं। फर्स्ट है government of India act nineteen thirty five. यहाँ से लिए गए फेडरल स्कीम। It mean कि सें, आ, हमारे देश में एक सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स होंगी, लेकिन ये साथ में एग्जिस्ट करेंगी, लेकिन इनके पास अपनी अपनी पावर्स होंगी। फिर आता है ऑफिस ऑफ गवर्नर यानी कि राज्यपाल, जुडिशरी it means न्यायपालिका, जो कि हमारे लोकतांत्रिक देश के तीन महत्वपूर्ण अंगों में से एक है। Public services commission it means bureaucracy, जिसे हम U P S C, R P S C और बी पी एस सी के अकॉर्डिंग समझ सकते हैं। इमरजेंसी प्रोविजंस यानी कि आपातकालीन प्रावधान। अब हम सेकेंड स्लाइड की ओर चलते हैं। Constitution of United States of America, यहाँ से लिए गए फंडामेंटल राइट्स जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल ट्वेल्व से थर्टी फाइव में मेंशन है। आ, ये एक तरीके के भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए वे अधिकार हैं जो सामान्य स्थिति में सरकार द्वारा सीमित नहीं किए जा सकते और जिनको संरक्षण और सुरक्षा हमारा सर्वोच्च न्यायालय प्रदान करता है। फिर आता है इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी यानी कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता, जुडिशियल रिव्यू जो कि आर्टिकल थर्टीन में मेंशन है और ये इंश्योर करता है कि ऐसा कोई लॉ ना हो जो कि फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर सके। इम्पीचमेंट ऑफ the president यह आर्टिकल इकसठ में है और इसका मतलब होता है कि अगर प्रेसिडेंट किन्हीं परिस्थितियों में अपनी पावर का मिसयूज़ करता हुआ पाया जाता है तो हम उन पर महाभियोग किस प्रकार लगाएं या उनको उनके पद से किस प्रकार से निरस्त करें। इसी प्रकार removal of Supreme Court and High Court जजेस जो कि आर्टिकल एक सौ चौबीस में मेंशन है, and post of vice president. अब हम सेकेंड अब हम थर्ड स्लाइड की ओर चलते हैं जो कि है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन। यहाँ से लिया गया पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट और यानी कि सरकार की संसदीय कार्यप्रणाली, रूल ऑफ लॉ कि हमारे देश में संविधान और कानून से बड़ा सर्वोपरि कुछ नहीं है। सिंगल सिटीजनशिप यानी कि हमारे देश में इतने सभी राज्य होते हुए भी पूरे देश में सिर्फ एकल नागरिकता का प्रावधान होगा। Cabinet system.
फिर रिट्स, इन्हें एक तरीके की कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ भी कहा जाता है। यह article thirty two and two hundred twenty six में मेंशन है। बाइकैमरलिज्म, ये एक तरीके का लेजिस्लेचर सिस्टम होता है जिसमें लेजिस्लेटिव असेंबली को टू डिफरेंट असेंबलीज में डिवाइड कर दिया जाता है। अब हम नेक्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ चलते हैं जो कि है कैनेडियन। यहाँ से लिए गए federation with a strong centre. It mean कि स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट होंगी, उनके पास पावर्स भी होंगी, लेकिन जो ज़्यादा पावर्स हैं वो सेंट्रल के पास होंगी। फिर residuary powers in the centre, it means कि ऐसे मैटर्स जो न कि सेंट्रल, स्टेट और कॉन्करेंट लिस्ट में दिए गए हैं उन पर लॉज बनाने की जो पावर है वो सेंटर के पास होगी। फिर advisory jurisdiction of the Supreme Court, यह है आर्टिकल एक सौ तैंतालीस में मेंशन है। इसका मतलब होता है कि लोअर कोर्ट और कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जो है वो किसी भी मैटर ऑफ लॉ में सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकती है। फिर अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नमेंट गवर्नर यानी आ, और ये है आर्टिकल एक सौ पचपन एंड एक सौ सत्तावन में मेंशन है। फिर अब हम नेक्स्ट चलते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जर्मनी। यहाँ से लिए गए suspension of fundamental rights during emergency. First मैं बता दूं कि जर्मनी कॉन्स्टिट्यूशन को वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है और suspension of fundamental rights during emergency ये आर्टिकल तीन सौ छप्पन में मेंशन है। अब नेक्स्ट चलते हैं आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन की ओर। यहाँ से लिए गए directive principles of state policy. It means ये एक तरह की गाइडलाइंस है जो ये बताती है कि स्टेट को कैसे गवर्न करना चाहिए, कैसे लॉज बनाने चाहिए, और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट सिक्स में और article thirty six to fifty one में मेंशन है। फिर nomination of members to Rajya Sabha, कि राज्यसभा में सदस्यों को किस प्रकार मनोनीत किया जाए, ये आर्ट कॉन्स्टिट्यूशन के part fifth and article eighty में मेंशन है। And method of election of president और राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया किस प्रकार की होगी, ये आर्टिकल पचपन में मेंशन है। नेक्स्ट हम चलते हैं फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन की ओर। यहाँ से लिए गए the ideals of liberty, equality, fraternity, जो कि हमारी प्रियम्बल में मेंशन है। और अब हम चलते हैं ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन की ओर। यहाँ से लिए गए कॉन्करेंट लिस्ट, ये सेवन्थ स्केड्यूल में है। And freedom of trade and commerce, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट थर्टीन है and article three hundred one से लेकर थ्री हंड्रेड सेवन तक में है।
इसके बाद आता है सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन, जिसे यू एस एस आर या फिर प्रेजेंट टाइम में रशिया भी कहा जाता है। यहाँ से ली गई फंडामेंटल ड्यूटीज़। ये एक तरह की मॉरल ऑब्लिगेशंस होती है जो सिटीजन को फॉलो करनी होती है एंड ये साथ ही पेट्रोटिज्म को बढ़ावा भी देती है। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर्थ में है, फोर्थ ए में and article fifty one A में। साथ ही यहाँ से लिए गए the ideals of social, economic and political justice, जो कि हमारे प्रियम्बल में मेंशन है। फिर आता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका। यहाँ से सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ली गई वो है procedure for amendment of the constitution, जो कि हमारे आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में मेंशन है। साथ ही election of members of Rajya Sabha, Rajya Sabha के सदस्यों के निर्वाचन की प्रक्रिया। फिर आता है जापानीज कॉन्स्टिट्यूशन। यहाँ से लिया गया प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ। इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट प्रोविज़न है आर्टिकल इक्कीस। और प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ को इस तरीके से समझा जा सकता है कि हमारे संविधान में कोई कानून है और उस कानून के तहत अगर कोई कार्यवाही की जाती है तो उसे हम प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ कहेंगे। Thank you so much and I hope आपको ये वीडियो समझ आया होगा। आ,